The Invisible Man chapter seven Hindi summary. Mister Bunting के घर चोरी में अजनबी के शामिल होने के शक के कारण मिसेस हॉल अजनबी को खाना नहीं देती हैं। परेशान होकर जब अजनबी घर के बाहर आता है और पूछताछ करता है तो मिसेस हॉल बिल चुकाने को कहती हैं। बिल चुकाने पर मिसेस हॉल पूछती हैं, अचानक इतने अधिक पैसे कहाँ से आ गए तुम्हारे पास? कल तो पैसे नहीं थे तुम्हारे पास। और उसने फर्नीचर के साथ क्या किया है? वो अपने आप कैसे हिलने लगे थे? इस पर अजनबी भड़क जाता है और अपनी असलियत को एक झटके में ही सबके सामने ला देता है। वह अपनी पट्टियाँ खोलने लगता है। उसके चेहरे के गायब होते ही सभी लोग इधर से उधर भागने लगते हैं। पर गाँव में दहशतगर्दी फैलाने के जुर्म में उसे गिरफ़्तार करने के लिए मिस्टर बॉबी जैफार्स आते हैं। लोगों ने उन्हें उसके बारे में बताया, पर जैफार ने कहा, सिर हो या ना हो, वह उसे गिरफ़्तार करके ही जाएगा। मिस्टर जफार और सैंडी वेजर अजनबी के पीछे पीछे भागते हैं और वह उससे लड़ बैठते हैं, पर अजनबी भाग निकलता है। Chapter eight, Hindi summary. Mister Gibbons एक प्रकृति प्रेमी हैं। वह बाहर खुले मैदान में अपना दिन व्यतीत कर रहे थे। तभी उन्होंने किसी की आवाज़ सुनी। वे पक्के तौर पर कह सकते थे कि कोई छींक रहा है और बोल रहा है, परंतु देखने पर उन्हें वहाँ कोई दिख ही नहीं रहा था। गिबन्स को वह आवाज़ बढ़ती हुई प्रतीत हुई, जैसे कि कोई व्यक्ति उनके पास आ रहा हो, और फिर वह आवाज़ समाप्त हो गई। गिबन्स बहुत डर गए थे और गाँव की तरफ़ भागने लगे। Please like and subscribe.